तो दोस्तों, आज मैंने बनाया है पनीर मसाला और इसकी ख़ास बात ये है दोस्तों कि इसमें मैंने प्याज और लहसुन का यूज़ नहीं किया है, जो बिल्कुल ढाबा style में है, रेस्टोरेंट में हम जैसे ऑर्डर करते हैं वैसे ही ये पनीर मसाला है। तो मैं आज आपको सिखा रही हूँ, बता रही हूँ। तो Hello Dosto, welcome back in my channel with Anulekha. Channel को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो यहाँ पर मैंने लिया है 250 ग्राम पनीर और जिसे मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है। ये देखिए, ऐसे आप अपने हिसाब से साइज़ को बड़ा या छोटा कर रख सकते हैं। ये देखिए, अब मैं इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लूँगी। ये पनीर बिल्कुल ही सॉफ्ट है, बहुत ताज़ा है, तो इसे मैं पानी में नहीं भिगाऊँगी। अब यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई ली है, इसमें मैंने थोड़ा सा ऑयल ऐड कर दिया है। ये ऑयल अब गर्म हो चुका है दोस्तों, तो मैं इसमें अब ऐड कर दूँगी वन टीस्पून जीरा। तो ये ज़ीरा देखिए हो चुका है। अब इसमें मैंने इलायची डाल दिया है दो तीन, और ये टमाटर मैंने काट के रखा है जो मैं बाद में यूज़ करूँगी। और यहाँ पर मैं लूँगी दो तीन टुकड़े कच्चे नारियल। ये कोकोनट है, कच्चा नारियल लिया है। और अब हरी मिर्ची मैं इसमें ऐड कर दूँगी, ये देखिए। और अब इसमें हम ऐड कर देंगे टमाटो जो मैंने काट के रखे थे। टमाटर चार से पाँच मैंने यहाँ पर टमाटर लिया है। अब ये बादाम है, पाँच बादाम है, चार से पाँच बादाम। और ये अदरक मैंने लिया है और छोटे-छोटे टुकड़ों में काटा है। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी खड़ी लाल मिर्च। यहाँ पर मैंने चार से पाँच खड़ी लाल मिर्च ली है। और अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी हमारे काजू, जो मैंने काजू लिए हैं, छः से सात काजू लिए हैं। आप पनीर के अकॉर्डिंग मसाले को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अभी हम इसे अच्छे से पका लेंगे। ये देखिए, अब ये इसमें मैंने ऐड करना है धनिया। यहाँ पर मैंने कोरिएंडर लीव्स जो धनिया है वो मैंने ऐड कर दिया। अब इसे मैं अच्छे से पका लूँगी। ये देखिए, अब ये देखिए टमाटर गल चुके हैं लगभग। ये देखिए दोस्तों, अब इसको मैं अच्छे से ठंडा करके इसे पीस लूँगी। ये अब मैंने इसमें कढ़ाई लिया है, उसमें दो बड़े चम्मच में ऑयल ले लूँगी और इसमें मैं डाल दूँगी एक बड़ा चम्मच घी। ये घी मैंने डाल दिया। आप मक्खन भी यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। ये घी अब मेल्ट हो चुका है। अब यहाँ पर जो मेरी है तेल और घी दोनों गर्म हो चुके हैं दोस्तों। अब मैं इसमें ये देखिए लगभग गर्म हो चुका है। अब इसमें मैं ऐड कर दूँगी हमारे दालचीनी और बे लीफ मीन्स तेज पत्ता। एक टुकड़ा मैंने दालचीनी का लिया है और इसमें मैंने तेज पत्ता डाल दिया है दो से तीन, और इसे मैं देखिए ये हो चुके हैं।
तो अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी दोस्तों हमारी हरी मिर्च। मैंने एक हरी मिर्च जो बारीक काट के रखी है उसे मैंने डाल दिया है। ये देखिए ये भी लगभग हो चुका है फ्राई। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी हमारे रेडी किए हुए पेस्ट जो हमने अभी बनाया था ना, जो टमाटर वगैरह सबके, उसके मैंने ये मिक्सी में पीस लिया था। अब मैं उसे ऐड कर दूंगी। ये देखिए अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए अब इसमें हल्का सा पानी डाल के हम इसे अच्छे से पका लेंगे। ये देखिए आपको चलाते रहना है। ये देखिए कितना सुंदर कलर आ गया है। ये देखिए अब लगभग इसमें मेरा पक चुका है। तो इसमें मैं मसाले, हल्दी मैंने लिया है, हल्दी ऐड कर दूंगी। और अब इसमें मैं ऐड कर दूंगी हमारे, ये देखिए अब लगभग हो चुका है ये। अब मैं इसमें कोरिएंडर पाउडर मीन्स धनिया पाउडर मैं दो चम्मच लगभग इसमें ऐड कर दूंगी और इसे भी हम अच्छे से चला लेंगे। ये देखिए मसाला भी पकते जा रहा है। अब इसमें ऐड कर दूंगी मैं नमक। यहाँ नमक आप स्वाद अनुसार लीजिएगा। ये देखिए नमक हो चुका है ऐड। अब इससे भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए धीरे धीरे अब मसाला भी हमारा तेल छोड़ने लगा है। ये देखिए अब मैं इसमें देखिए बबल्स भी आना स्टार्ट हो गए। अब इसमें मैं ऐड कर दूंगी हमारे रेड चिली पाउडर। ये मैंने कश्मीरी रेड चिली पाउडर लिया है। ये देखिए अब इसे भी मैं अच्छे से मिक्स कर दूंगी। ये देखिए मसालों की क्वांटिटी जो चिली पाउडर है आप कितना लेते हैं आप अपने हिसाब से रखिएगा दोस्तों। ये देखिए अब इसे अच्छे से हम पकने देंगे, दो मिनट ढक लेंगे। ये देखिए ये मेरा मसाला रेडी है। मसाले ने अच्छे से तेल को छोड़ दिया है। ये देखिए साइड साइड में आपको तेल दिख रहा होगा। गैस की फ्लेम को आप लो कर दीजिएगा। अब मैं इसमें डाल दूंगी पनीर। जो मैंने पनीर चॉप्ड करके रखे हैं वो पनीर मैं इसमें डाल दूंगी। ये देखिए अब हम हल्के थोड़ा सा इसे पकाएंगे। अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ पनीर मसाला। ये देखिए अब अच्छे से आपको इस पनीर मसाले को डाल के अच्छे से मिक्स करना है। ये देखिए दोस्तों बहुत अच्छा मसाला, पनीर मसाला तैयार हो रहा है। तो ये देखिए इसमें अब आ गए हैं बबल्स। ये देखिए अब मैं इसमें कोरिएंडर लीव्स कटी हुई चॉप्ड हरी धनिया मैंने काट डाल दिया है। इसे मैं अच्छे से मिक्स कर दूंगी। ये देखिए क्या फाइन कलर आ चुका है दोस्तों, बिल्कुल ढाबा style में। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी कसूरी मेथी। कसूरी मेथी बहुत ही मोस्ट इंग्रेडिएंट्स है पनीर वाले सब्जी में, तो इसे आप बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा दोस्तों, इससे बहुत बढ़िया स्वाद आता है। तो यहाँ पर ये देखिए मेरा पनीर मसाला रेडी है।
जो बहुत ही टेस्टी है। आप इसे नान के साथ, रोटी के साथ खाइए। अब ये इसमें मैं गार्निश कर देती हूँ दोस्तों। यहाँ पर मैंने पनीर के टुकड़े बचा लिए थे, उसे मैं कद्दूकस करके ऊपर से इसको गार्निश कर दूँगी। ये देखिए, इससे बहुत अच्छा टेस्ट होता है। ये देखिए, बढ़िया सा अब पनीर मेरा रेडी है। इसे आप चावल के साथ भी ले सकते हैं। और दोस्तों, इसकी ख़ास बात ये है कि मैंने इसमें बिल्कुल भी प्याज और लहसुन का यूज़ नहीं किया है। तो आप किसी भी व्रत को जब आप शाम को तोड़ेंगे तो आप इसे आराम से खा सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, शेयर, कमेंट्स ज़रूर कर दीजिएगा दोस्तों।